स्टफिंग।
मतलब ये इकलौती पनीर की ऐसी सब्जी है जिसके अंदर स्टफिंग भी जो है ना पनीर और काजू वगैरह की होती है। वो स्वागत है जी आप सबका Chatora Point की एक और नई वीडियो में।
भाई आज हम कंपैरिजन करने वाले Paneer Pasanda Sabji का।
अब ये Paneer Pasanda जो है ना जी, मैं आपको एक बात बता दूं, शाही पनीर, कढ़ाई पनीर, पनीर लबाबदार, पनीर दो प्याज, इन सब की कैटेगरी में ना सबसे ऊपर नंबर 1 रैंक में आता है। उसकी वजह आपको बताते हैं।
कि इसकी जो ग्रेवी होती है थोड़ी सी रॉयल होती है, मतलब कैश्यू वगैरह यूज़ करते हैं, लेकिन ये चीज़ उनमें भी कई बार यूज़ होता है।
शाही पनीर में भी जो है काजू वगैरह डलता है जी।
मेन खेल है पनीर के पीसेस का। दो लेयर वाले पनीर के पीसेस यूज़ करते हैं जिसके अंदर बीच में पनीर और नट्स की वो होती है स्टफिंग।
मतलब ये इकलौती पनीर की ऐसी सब्जी है जिसके अंदर स्टफिंग भी जो है ना पनीर और काजू वगैरह की होती है। वही चीज़ें जो है हमने इन तीनों सब्जियों के अंदर जो है ना जी चेक करनी है। यहाँ पे आया है जी the Mughal royal trail से जी।
The Mughal trail, यहाँ पे है जी Brijwasi Restaurant और ये है जी Cosy Restaurant.
आपको इन तीनों की लुक दिखाएंगे, टेस्ट करेंगे और अपना एक्सपीरियंस जो है आप लोगों के साथ शेयर करेंगे जी।
बाकी वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना।
सबसे पहले आपको जो हम सब्जी दिखा रहे हैं जी, ये हमने मंगवाई है Brijwasi Restaurant से। अब एक तो ये मेरे ख्याल से 500 ml सब्जी आई है और रंगत भी जो है ना सब्जी की, मैं सही बताऊँ तो अच्छी लग रही है,
और साथ में जी सलाद और हरी चटनी। ब्रांडिंग के नाम पे ब्रांडिंग ज़ीरो,
बिल्कुल ज़ीरो है जी। मतलब अगर हम आपको बता रहे हैं तो आपको मानना पड़ेगा, अदरवाइज।
कोई पहचान नहीं सकता कि ये कहाँ से आई है।
हाँ जी, इसको ज़रा मैं थोड़ा सा ध्यान से खोलता हूँ पहले। तो ये है जी हमारी सब्जी की लुक, और मैं आपको बता रहा हूँ भाई ये बहुत शानदार लग रही है और इस
भाई रंगत जो है ना अल्टीमेट लग रही है, बाकी अब टेस्ट कैसा होगा वो पता नहीं।
खुशबू भी जो है ना भाई इसकी बहुत कमाल की आ रही है। आप देखो ग्रेवी देखो, आपको पता चल जाएगा कि हम क्या चीज़ आपको समझाने की जो है ना कोशिश कर रहे हैं भाई।
अरे वाह,
और मेन आते हैं जी ज़रा पनीर के पीसेस पे, तो वो मेरे को एक देखना है, मैं सोच रहा हूँ इसको पलटते हैं।
पनीर के पीसेस इसको प्लेट में पलट देते हैं पूरे।
और मैं आपको बता रहा हूँ भाई, पता नहीं अब इसको मैं ना कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है कि आप तक खुशबू कैसे पहुँचाएं।
सही में। और बाकी भी इसका लिस्टेड प्राइस है 240 रुपये, डिस्काउंट हमें कुछ नहीं मिला, टैक्स वगैरह लगा के पड़ी है जी 256 रुपये ये।
तो ज़रा आप जो है ना जी इसकी ग्रेवी देखो भाई साहब, क्या ही अरे यार ज़बरदस्त भाई, मैं कह रहा हूँ पहली सब्जी ने ना,
भाई साहब एकदम वो रिच ग्रेवी होती है ना। आज आपके लिए कुछ अलग चीज़ लेकर आए हैं इसी बात पे ना।
मेरे ख्याल से ना इसकी रेसिपी तो आपने फिर भी देखी होगी।
कंपैरिजन वगैरह मेरे को नहीं लगता कि किसी ने भी YouTube वगैरह में दिखाया है।
हाँ, और ये मैं निकाल रहा हूँ भाई जरा, ये देखो, ये देख रहा है दो पनीर की लेयर के बीच में जो स्टफिंग है वो भी भाई प्योर जो है ना वो पनीर की है भाई।
ये एक तरह से सैंडविच होता है। हाँ,
खोलने खोलने में ही ना ये ब्रेक हो रहा है।
ब्रेक हो रहा है।
मैं क्या ही इतना हैवी है पनीर का पीस।
और ये तो पूरा ऐसा लग रहा है जैसे ब्रेड पकौड़ा ही डाल दिया हो।
हाँ, ये उन्होंने ना उसको बिल्कुल ऐसे बीच में वो करके भाई, ये देखो, ये देखो जरा आप पनीर के पीस के बीच में भी जो है ना आप जरा पनीर की स्टफिंग देखो।
और गर्मा गर्म धुआं निकल रहा है सब्जियों से,
बढ़िया भाई, दो पीस आए हैं लेकिन वो दो पीस जो है ना वो काफी बड़े हैं।
बड़े हैं।
मतलब ये देखो यार, ओहो भाई मजा आ गया यार। ये देखो भाई, ये है भाई Paneer Pasanda, और आप इसकी जरा ग्रेवी देखो।
अब कितने लोगों ने ट्राई कर रखे हैं कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि नहीं शाही पनीर वगैरह तो बहुत दुनिया ने खाई है, ये सब्जी मेरे को लगता है फिर भी कम लोगों ने ट्राई कर रखी है।
बहुत कम लोगों ने ये सब्जी मुझे लगता है ट्राई कर रखी है वाकई में यार। आप पनीर का पीस देखो भाई, ये पूरा पनीर का पीस है और अंदर भी जबरदस्त जो है ना स्टफिंग है भाई।
देखा जाए तो ये 4 पीस तो बड़े बड़े पनीर के हो गए, बाकी इसके आधे आधे कर दो तो 8 हो जाएंगे।
हाँ, ये तो फिर भी मैं हैरान हूँ कि ये हमें थोड़ी सी सस्ती मिल गई है।
भाई सेकंड हमने Paneer Pasanda मंगवाया जी कोजी रेस्टोरेंट।
और इस बार जो है जी पंकज हमने जो है कोशिश करी है
तीनों के तीनों रेस्टोरेंट बिल्कुल सेपरेट सेलेक्ट करें ताकि अलग रेस्टोरेंट का भी आप लोगों को कुछ रिव्यू दिख सके।
बिल्कुल जी इस और ये सब्जी ना नॉर्मली जो रेगुलर हमें जो दिखते हैं ना रेस्टोरेंट,
उन सब के पास, कईयों के पास नहीं है।
उनके पास तो है भी नहीं भाई।
अब इधर पैकेजिंग देखो बिल्कुल ही चेंज हो गई।
भाई साहब ये यार क्या बढ़िया खीरा, प्याज, टमाटर, टमाटर नहीं है, प्याज है, नींबू है, खीरा है, मूली है, भाई बढ़िया। ये चीज़ देख के ना दिल खुश हो गया। और मेरे को पापड़, मैं यही सोच रहा था, मैंने कहा यार ये इन्होंने एक्स्ट्रा क्या भेज दिया।
यहाँ पे आ गई पापड़, और हमने इतनी वीडियोस बना दी, फर्स्ट टाइम किसी ने हमें ये, ओ ये तो वो भेजे हैं।
हाँ, ओ ये तो अच्छा फंटूस है ना, हम तो फंटूस बोलते हैं जी।
हाँ, कुछ लोग इसको फ्राइम्स वगैरह बोलते हैं,
हाँ बिल्कुल, ये एक छोटी डब्बी और है, इसके अंदर चटनी होगी पक्का। तो इसको भी आपको ये जरा खोल के दिखा। अरे वाह भाई, ये देखो यार रंगत ही जो है ना डिफरेंट होती है भाई।
डिफरेंट है भाई।
कई
और ये ना हौज़ खास में बहुत फेमस, मेरे ख्याल से सबसे पुराना रेस्टोरेंट यही होगा। और हाँ,
हौज़ खास का। चलो जी इसको भी फटाफट जो है ना जी ओपन करते हैं। और पैकिंग यार वाकई में बहुत अच्छी आई है जी। लो जी ये मैंने इसको खोल दिया। आज भाई मुझे लग रहा है टक्कर है पंकज, है ना।
आज बहुत तकड़ी टक्कर होने वाली है सही में।
एक तो सब्जी ऐसी है भाई, दूसरा ये देख लो भाई साहब जरा रंगत देख लो भाई।
यहाँ पे देख लो, इधर रंगत देख लो भाई साहब।
इन्होंने ये शिमला मिर्च है या हरी मिर्च है ये तो देखना पड़ेगा। शिमला मिर्च तो इसके अंदर नहीं डालते हैं, बाकी चेक करते हैं। हरी मिर्च है भाई, नहीं शिमला मिर्च है यार। देखो जी सब्जी की क्वांटिटी इसकी भी बिल्कुल सेम निकली है, कुछ 500 ml है।
500 ml है जी।
लेकिन इसकी ग्रेवी ना वो जैसे कढ़ाई पनीर होता है ना भाई, मेरे को कुछ उस तरीके की लग रही है, क्योंकि ये प्याज भी इसमें खड़ा खड़ा नज़र आ रहा है। इसमें ग्रेवी जो होती है ना मिक्स करी हुई है ना, तो वो भाई ये तो मेरे को थोड़ी सी यार डाउट ही लग रहा है भाई।
वो बिल्कुल वो होती है मिक्सी करी हुई।
ये मेरे को कढ़ाई पनीर ज़्यादा लग रहा है जी।
और मेरे को इससे एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा थी कि बहुत फेमस रेस्टोरेंट से मंगवाया है।
वाकई में मेरे को भी बहुत ज़्यादा उम्मीद थी। बाकी पनीर के पीसेस देखते हैं, क्वांटिटी तो सही है। एक थोड़ा सा हाथ मुझे थोड़ा सा गंदा करना पड़ेगा, कोई बात नहीं।
कर दे कोई नहीं।
ज़रा पनीर के पीसेस के बारे में पता चले। पनीर इन्होंने कोटिंग करके I think fry कर रखा है, ये देख रहा है भाई।
ऊपर लेयर चढ़ी हुई है तो बेसन,
बेसन क्यों चढ़ा रखा है ये समझ में नहीं आया। दो पनीर के पीसेस तो है, अंदर कोई स्टफिंग नहीं है भाई, यही।
और अंदर कुछ भी नहीं है। इसका मतलब यहाँ तो इन्होंने डाली थी और फ्राई होने में निकल गई, मसाले वगैरह या कुछ है।
लेकिन इसमें जो ग्रेवी है ना पंकज, Paneer Pasanda में ये ग्रेवी होती नहीं, ये कढ़ाई पनीर की ग्रेवी है यार,
बाकी इस तरीके के पकोड़े टाइप वाला भी नहीं हमने कभी देखा।
कभी भी नहीं देखा जी। आगे इसका आपको प्राइस बता देते हैं जी, प्राइस क्या होगा जी इसका।
भाई इसका लिस्टेड प्राइस 325 रुपये, डिस्काउंट में 313 रुपये की पड़ी, मतलब थोड़ा सा ही डिस्काउंट है 10-12 रुपये का
नेक्स्ट देखते हैं जी, लास्ट हमारी सब्जी आई है जी the Mughal trail से जी।
trail से।
अब देखते हैं भाई यहाँ से जो है किस
और तीनों में से सबसे एक्सपेंसिव सब्जी है जी,
हाँ तीनों में से सबसे एक्सपेंसिव है जी, और आई भी थोड़ी सी चलो ठीक ही है डब्बा, हाँ 500 में लिखा हुआ था, अच्छा ठीक है।
500 ml लिखी हुई थी।
इन्होंने ये इकलौता है जिन्होंने ये स्पून वगैरह चीज़ें भेजी हैं। हमें मेन मतलब है जी सब्जी से, क्योंकि मैं ये सेकंड वाली सब्जी से ना जो झटका खाया है भाई, मैं थोड़ा सा परेशान हूँ। ये देखते हैं जी यहाँ से किस तरीके की, अरे वाह यहाँ आ गई भाई वो बढ़िया वाली जो ग्रेवी जिसकी हम उम्मीद करते हैं ना।
ओ भाई यहाँ आ गई।
ये देखो जी, ये सेम जो जैसी पहले वाली थी ना, ठीक है थोड़ा बहुत बनाने का फर्क होता है।
वैसी है ये, मेरे को थोड़ी सी और ज़्यादा उससे रिच लग रही है।
ये भाई साहब उससे भी ज़्यादा जो है ना, ओ होए होए पनीर का पीस देखो भाई, और अंदर क्या स्टफिंग भरी हुई है इसके अंदर। इसके अंदर 3 पीस है पंकज पनीर के, ठीक है, लेकिन वो इतने ओए होए होए 4 है भाई।
सही है भाई, 3 का 4 आ गए
और ये देखो यार क्या ही ग्रेवी है ना, ये है कुछ बढ़िया चीज़ भाई। ग्रेवी जो है ना बिल्कुल ऐसे होनी चाहिए मक्खन की तरह।
सही में। और इसका लिस्टेड प्राइस है जी 439 भी, डिस्काउंट में हमें मिली है जी 361 रुपीज़ की।
थोड़ी सी आपको इसकी क्लोज लुक ना मैं और दिखाना चाहूँगा जरा, आप ये देखो जी, ये देख रहे हो भाई अंदर भी जो है ना, और क्या इसकी खुशबू आई है,
पनीर भरा हुआ है और ये कुछ खुशबू की ग्रेवी बहुत कमाल की लग रही है भाई।
बहुत कमाल की है जी, मज़ा आ गया। आपको तीनों सब्जी एक साथ दिखा देते हैं। इसका था 361 रुपीज़ प्राइस।
अब एक चीज़ है, हम शाही पनीर वगैरह मंगवाते हैं, इससे कम पनीर निकलता है,
हाँ हाँ इससे कम निकलता है। अब इसमें देख लो भाई, इसमें यार ये थोड़ी सी ना बढ़िया महंगी वाली सब्जी है भाई, रॉयल टाइप की है।
रॉयल टाइप की है ये।
अब आप ये देख लो जी, मैं ज़रा चम्मच हटा देता हूँ,
और तीनों की ग्रेवी की रंगत देख लो, बिल्कुल ही फ़र्क है।
बहुत फ़र्क है जी। अब आप देखो यहाँ हमने 361 रुपये पे किए हैं जी सबसे ऊपर वाली में। यहाँ हमने ये जो, ये तो मैं कह रहा हूँ शायद आज की दौड़ में ही नहीं है, ये Paneer Pasanda है ही नहीं।
सही में इसका वैसे टेस्ट बता देंगे कि अच्छी लगी या नहीं लगी।
हाँ इसका हमने अमाउंट पे किया है 313 रुपये, और यहाँ हमने 256 रुपये पे किया है जी। पनीर का पीस इसमें भी देख लो आप जरा,
इसमें तो ऐसे लग रहा है जैसे वो मिनी ब्रेड पकौड़ा होता है ना,
हाँ भाई क्या ही जबरदस्त पीस आया ना,
और ऊपर से बिल्कुल इसको गोल्डन वो फ्राई टाइप का कर रखा है।
बहुत बढ़िया जी।
मतलब टक्कर है इसके बीच में और इसके बीच में ऐसा।
आपको इन दोनों में से किसकी लुक ज़्यादा बढ़िया लग रही है?
एक बार आप क्लोज लुक देख लो दोनों की, फिर कमेंट करके बताना जी।
और इसको जो है जी हम अपने घर की बनी हुई रोटी के साथ ट्राई करेंगे।
आ जाओ टेस्ट करते हैं। अरे जी अब इनको टेस्ट करने की शुरुआत करने लगे हैं हम,
Brijwasi restaurant की सब्जी को
ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा सेंटर कर दूं क्या, थोड़ा सा तेरे लिए इजी हो जाए।
कर दे,
बाइट तैयार करते हैं जी। अब इसमें जो है ये वाला पोर्शन मैं लेने लगा हूँ जिसके अंदर की स्टफिंग भी आ रही है, पनीर का पीस भी है, थोड़ा सा ग्रेवी भी लगा लेते हैं।
और ग्रेवी भी आ रही है।
आ जाओ जी, बाइट तैयार हो गई, टेस्ट करते हैं।
बहुत बढ़िया भाई। एक तो इसके ऊपर जो है ना स्मोकी फ्लेवर जो आ रहा है ना वो बड़ा कमाल का लग रहा है।
वो बहुत कमाल का आ रहा है भाई, मज़ा ही आ गया।
बाकी अंदर जो पनीर भरा है उसके अंदर भी मसाले वगैरह अच्छे खासे यूज़ कर रखे हैं।
नट्स वगैरह का कुछ भी कोई वो नहीं आ रहा, क्योंकि भाई देखो 256 रुपये में अब वो और कितना ही देंगे, इतना पनीर डाल दिया,
ग्रेवी में मेहनत कर रखी है अच्छी खासी।
ग्रेवी में मेहनत कर रखी है, और ज़्यादा हो सकती है थोड़ी सी ये ग्रेवी ना हल्की सी और फाइन होती है, इसमें दरदरापन नहीं आता, ठीक है। लेकिन ठीक है, जो भी बनी हुई है मैं कहूँगा कि भाई ये अच्छी बनी हुई है।
अच्छी है
पनीर बहुत सॉफ्ट नरम है, अंदर की स्टफिंग का भी पता चल रहा है, मज़ा आ गया।
और चटपटी मसालेदार है। ये नहीं कि इसको आप लाइट वर्जन में समझो, मसालेदार है।
हाँ, और इसमें हल्का सा वो टैंगी फ्लेवर जो आ रहा है ना, और एक स्मोकी फ्लेवर,
स्मोकी फ्लेवर बड़ा कमाल का जो सबसे पहली बाइट लेते ही आया है।
ये एक मैं थोड़ा सा हैरान हूँ कि इसके अंदर स्मोकी फ्लेवर आया कैसे, क्योंकि
मेरे को लग रहा है ये जो इन्होंने पनीर को वो करा है ना, उसको कुछ किसी तरीके से स्मोकी फ्लेवर लाए हैं,
हाँ इन्होंने पनीर को फ्राई किया है भाई, पता नहीं जो भी है भाई, मज़ा आ गया इसको खा के। नेक्स्ट हम बाइट जो है जी तैयार कर रहे हैं, हमने जो मंगवाई है जी कोजी रेस्टोरेंट से ये पनीर की सब्जी। अब इसके अंदर देख रहे हो सिंगल पनीर है, ठीक है, उसके ऊपर कोटिंग करके कुछ मेरे ख्याल से, हाँ, और ये थोड़ी सी ग्रेवी भी लगा लेते हैं।
बेसन टाइप की है कुछ कर रखा है।
ये कढ़ाई पनीर है, मैं सही बताऊं तो ये दौड़ में आता नहीं है, लेकिन बाइट तैयार हो गई जी, टेस्ट करते हैं, आ जाओ। अगर ये वीडियो कढ़ाई पनीर कंपैरिजन की होती ना, मैं सही बता रहा हूँ, ये सब्जी लाजवाब है, बहुत मज़ेदार है, पनीर का पीस बहुत अच्छा डाला हुआ है, मज़ा आ गया।
मगर जो कंपैरिजन कर रहे हैं उससे मैच ये बिल्कुल नहीं करता। वैसे सब्जी स्वाद लग रही है।
आ रही है जी मुगल ट्रेल की जी। अब देखो पनीर ऊपर से जो है ना काफ़ी अच्छे लेवल में फ्राई भी कर रखा है, अंदर अगर आप स्टफिंग की बात करो तो भाई वो भी बहुत कमाल की है, ठीक है। थोड़ा सा पनीर लेते हैं जी, अंदर की थोड़ी सी ग्रेवी लेते हैं, और थोड़ी सी ये जो इन्होंने ग्रेवी दी है जी ये लगाई, बाइट हो गई अपनी तैयार। आ जाओ टेस्ट करते हैं जी।
सुपर डुपर ग्रेवी है भाई, क्या ही ज़बरदस्त ग्रेवी बनी हुई है। पनीर जरा एक्स्ट्रा फ्राई कर रखा है, वो ऊपर से आउटर लेयर कड़क लग रही है, अंदर सॉफ्ट है। इलायची का फ्लेवर बहुत ही कमाल का है, मजा आ गया।
अब मेरा ओपिनियन ये है कि मेरे को ग्रेवी इसके कमाल की लगी है, मगर पनीर जो है ना मेरे को वो वाला ज़्यादा अच्छा लगा, सॉफ्ट है, उसके अंदर मसाले हैं।
वो बहुत सॉफ्ट नरम था।
यहाँ पनीर जो बिल्कुल अंदर से फीका टाइप का पनीर यूज़ कर रखा है।
अंदर जो ग्रेवी भी इन्होंने डाली है ना, मतलब जो ग्रेवी जो मतलब स्टफिंग भी जो तैयार करी है उसमें भी कोई बहुत ज़्यादा मसाले या कोई चीज़ नहीं, मगर यार इसकी जो ये जो ग्रेवी है ना, ये वाली, ये जो ग्रेवी है भाई, ये बहुत कमाल की है, मज़ा आ गया यार।
लाइट मसालों से बनी हुई है। टेस्ट अच्छा है। बाकी अगर ओपिनियन दें, मेरा ओपिनियन उस तरफ जाता है, फर्स्ट मैं उसको आज रखूंगा जी।
और मैं फर्स्ट रखूंगा भाई ये वाली सब्जी को, मुझे ये और ये दोनों ही पसंद आई हैं।
दोनों अच्छी हैं, मगर अगर एक को विनर करना है तो मेरा ओपिनियन वहां जाता है जी,
और आज मेरा ओपिनियन जाता है ये 361 the Mughal trial, यार मुझे ये सब्जी बहुत कमाल की लगी है।
Mughal trail. और ये वाला कंपैरिजन में आता ही नहीं, वैसे सब्जी स्वाद है मगर इसका कोई विनर है ही नहीं कुछ भी।
देखो इस वाली सब्जी के अंदर ना बहुत सारे मसाले होते हैं, बहुत सारे फ्लेवर्स होते हैं। छोटी इलायची का इस सब्जी के अंदर बहुत बड़ा खेल है, वो डलती ही डलती है। और अंदर की जो स्टफिंग है ना उसके अंदर नट्स होने बहुत ज़रूरी है जो इन्होंने डाले हैं, तो मुझे इसलिए ना ये वाली अच्छी लगी है।
बाकी बस थोड़ी सी हाँ मसालेदार वो है, चटपटी मसालेदार खानी है तो वो है।
मसालेदार ये है, हाँ।
उसका पनीर भी सॉफ्ट निकला है, पनीर के पीसेस भी काफ़ी अच्छे निकले हैं।
इन्होंने ना पनीर को कुछ ज़रा ज़्यादा ही जो है ना वो कर दिया, ऊपर से वो कड़क हो गया है। ठीक है जी, दोनों भाइयों ने जो जो जिसको जो सी सब्जी पसंद आई है वही आपको बताया जी। आपको हमारी, हाँ बोल क्या करा है,
बाकी भाई हमने ना पनीर की बहुत सारी सब्जियों कंपैरिजन कर रखे हैं, सारी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वो वाली वीडियो भी जाके देख सकते हो,
Chatora Point पनीर सब्जी अगर लिखोगे ना, मुझे लगता है काफ़ी सारी सब्जियों की आपको वो जो है ना वीडियोस मिल जाएंगी।
वीडियोस मिल जाएंगी।
आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं जी, मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।
Bye bye.
और वीडियो कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना।